हेलो दोस्तों, आज हम नाइन्थ क्लास की हिस्ट्री बुक का सेकंड चैप्टर का पार्ट टू देखेंगे। इससे पहले मैं इसका पार्ट वन ला चुका हूँ और ये आज पार्ट टू है। और जिस टॉपिक पे आज हम बात करेंगे वो है rusi Kranti, मतलब रशियन रेवोल्यूशन। जो रशियन रेवोल्यूशन होता है उस पर हम बात करेंगे। और रशियन रेवोल्यूशन शुरू करने से पहले मैं आज जो टॉपिक बात करेंगे उसके जो रशियन रेवोल्यूशन के जो सब पॉइंट है उनको देखते हैं। तो देखिए, आज जो हम पढ़ेंगे वो है रूसी साम्राज्य, मतलब रूस का जो साम्राज्य था 1914 में कैसा था उसको देखेंगे। और देखेंगे अर्थव्यवस्था और समाज, जो रूस की अर्थव्यवस्था कैसे थी उसको समझेंगे और उसका जो समाज था वो कैसा था उसको भी हम समझेंगे। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है हरिओम, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel minded study 22 पर। तो अच्छे से पढ़ेंगे और समझेंगे। देखिए, 1917 में अक्टूबर में क्रांति होती है, जिसके जरिए क्या होता है, जो समाजवादी होते हैं वो रूस की सत्ता पर अपना कब्जा करते हैं। पर उससे शुरू करने से पहले, उसको शुरू करने से पहले हम जानेंगे कि रूस का साम्राज्य कैसा था, वहाँ की राजनीति व्यवस्था कैसे थी, इस सबको हम पहले जानेंगे, तब देखेंगे रूस की क्रांति को। तो आज का जो हमारा पहला टॉपिक है वो है रूसी साम्राज्य 1914 में कैसा था। तो पहले हम उसको देखते हैं। तो देखिए 1914 में क्या होता है, 1914 में जो ज़ार निकोलस द्वितीय होता है वो क्या होता है, रूस पे आ, शासन कर रहा था, वो उसका राजा होता है ज़ार निकोलस द्वितीय। और हम देखते हैं कि जो शासन कर रहा होता है ज़ार निकोलस द्वितीय, तो उसका साम्राज्य कितनी दूर तक फैला होता है उसको भी जानना जरूरी है। तो हम देखते हैं कि उसका शासन जो था वो कितने दूर तक फैला हुआ था। तो जो उसका शासन था वो मास्को के आसपास के भूक्षेत्र के अलावा कहाँ तक फैला हुआ था, Finland, Latvia, Lithuania, Estonia, Poland, Ukraine और बेलारूस के कुछ हिस्से तक ये फैला हुआ था। क्या ज़ार निकोलस द्वितीय का साम्राज्य। और ना ये जो साम्राज्य था ये प्रशांत महासागर तक भी फैला हुआ था। जो प्रशांत महासागर है ये वहाँ तक भी फैला हुआ था। और ये आज के जो मध्य एशिया के जो राज्य हैं वो जॉर्जिया, आर्मेनिया और अजरबैजान, ये जो देश है ये भी जो थे ज़ार निकोलस द्वितीय के साम्राज्य के अंतर्गत आते थे। तो ये सभी हो गया, हमने जाना कि किस प्रकार से रूसी साम्राज्य फैला हुआ था। अब हम देखेंगे कि वो वहाँ पे जो धर्म को अपनाया गया था वो कौन सा धर्म था, तो उसको चलिए देखते हैं। देखिए, जो वहाँ पे धर्म ज़्यादा मानने वाले लोग थे जिस धर्म को, वो था ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियनिटी। जो क्रिश्चियनिटी धर्म था उसको बहुत ही ज़्यादा लोग अपना मानते थे। और ये जो जन्मा था, मतलब इसकी जो उपज हुई थी ग्रीक्स ऑर्थोडॉक्स चर्च से उपजी थी। ये जो शाखा थी ये ग्रीक ऑर्थोडॉक्स से उपजी थी और इसको मानने वाले बहुत ज़्यादा लोग थे। अब ऐसा नहीं है कि जो क्रिश्चियनिटी है इसी को मानने वाले, मतलब इसी धर्म को मानने वाले लोग हैं और कोई धर्म को वहाँ पे नहीं अपनाया गया था या फिर नहीं उस धर्म के लोग नहीं थे, ऐसा नहीं है। और भी धर्म के थे जैसे कैथोलिक, प्रोटेस्टेंट, मुस्लिम और बौद्ध। ये सभी जो धर्म थे ये भी थे रूस में, पर जो ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियनिटी को मानने वाले थे वो बहुत ही ज़्यादा थे। तो अब चलिए हम देखते हैं कि अर्थव्यवस्था और समाज किस तरह की थी रूस की। तो I hope आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा। अगर आपको यहाँ तक समझ आ गया है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए। क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ कि जो फ्रांसीसी क्रांति हुई थी वो किस सन में हुई थी, तो चलिए उसको आप बताइए। तो जो हमारा सेकंड टॉपिक है वो है अर्थव्यवस्था और समाज। किस प्रकार की अर्थव्यवस्था थी रूस में और उसका समाज ही कैसा था, तो उसको देखते हैं। तो देखिए क्या होता है, बीसवीं सदी की शुरुआत तक जो रूस की जो रूस के लोग थे वो क्या करते थे, 85% खेती करते थे, वो खेती पर निर्भर करते थे। और वो इतनी ज़्यादा खेती करते थे कि उसकी खेती के साथ साथ वो उसका व्यापार भी करने लगे। मतलब क्या है, वो इतनी ज़्यादा खेती करते थे कि 85% खेती करते थे। और ये जो खेती इतनी थी ना कि यूरोप में और कोई देश जैसे फ्रांस और जर्मनी में कितनी खेती होती थी, 40% और 50%, 40% और 50% फ्रांस और जर्मनी में खेती होती थी। पर अकेला रूस ही कितना करता था, 85% अकेला रूस ही खेती करता था। अब इतनी ज़्यादा खेती करता था तो जिसके कारण क्या है कि वो अपनी ज़रूरतें तो पूरी कर लेता था, साथ ही साथ वो बाज़ारों में भी बेचता था। वो बाज़ारों में भी अपना जो खेती के जो अनाज थे वो बाज़ारों में भी बेचता था, जिसके कारण क्या होता है, ये अनाजों का ज़्यादा निर्यातक हो जाता है। अनाज एक बहुत बड़ा देश बन, बहुत बड़ा भूभाग पे इसकी खेती होती है, जिसके कारण ये रूस अनाज का एक बहुत बड़ा निर्यातक बन भी जाता है। और हम देखेंगे कि कि ये तो कृषि का हो गया, और वहाँ पे औद्योगिक कैसी थी उसको भी हम जानेंगे कि रूस की औद्योगिक किस प्रकार की थी। तो देखिए जो रूस में औद्योगिकरण था वो उतना ज़्यादा फैला हुआ नहीं था, इतना नहीं था कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रियल एरिया है, ऐसा नहीं था। पर कुछ प्रमुख ऐसे जगह थे जहाँ पे उद्योग धंधे थे, तो उसको हम देखते हैं। जैसे सेंट पीटर्सबर्ग, जो सेंट पीटर्सबर्ग था और मास्को, जो मास्को ये जब भी थे ये प्रमुख इलाके, यहाँ पर उद्योग लगे हुए थे ज़्यादा। और देखिए 1990 के दशक में क्या होता है, 1990 के दशक में क्या होता है कि बहुत सारे कारखाने चालू होते हैं। उसी समय ज़्यादातर कारखाने होते हैं वो चालू होते हैं। आप पूछोगे ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए होता है कि उस समय रेल नेटवर्क रूस में फैलने शुरू होते हैं। जो रेल होती है वो लगनी शुरू होती है, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर बनना शुरू हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है ये रेल नेटवर्क फैलता है और रेल नेटवर्क फैलता है तो जिसके कारण कारखाने भी लगने शुरू होते हैं। और जब कारखाने लगने शुरू होते हैं, रेल नेटवर्क फैलता है, जिसके कारण क्या होता है, विदेशी निवेश विदेशी निवेश रूस में आना शुरू हो जाता है। जो विदेशी निवेश होता है वो रूस में आना शुरू हो जाता है। अब देखिए, जब किसी देश में विदेशी निवेश आएगा, पैसा आएगा, तो वो क्या करेगा, उन्नति करेगा। उन्नति करेगा तो क्या करेगा, बिजनेस अपना बढ़ाएगा। तो ठीक इसी प्रकार क्या होता है, वहाँ पे उसका जो कोयला और जो स्टील होता है उसका उत्पादन बढ़ जाता है, दो गुना और चार गुना उत्पादन उसका बढ़ जाता है। जैसे क्या होता है, जो कोयला का उत्पादन होता है वो दो गुना बढ़ जाता है और जो स्टील का उत्पादन होता है वो चार गुना बढ़ जाता है। अब देखिए वहाँ पे क्या होता है, ज़्यादातर उद्योगपति की निजी संपत्ति होती है। मतलब कोई भी जो उद्योग लगा होता है वो कौन लगाता है, अमीर वर्ग लगाता है। तो वही उद्योग जो उद्योगपति होते हैं उन्हीं के होते हैं। अब जो उद्योगपति होते हैं वो मजदूर वर्ग का शोषण ना करे, उनसे ज़्यादा घंटे काम कराए, कम वेतन दे, ऐसा ना हो, ऐसा ना हो, इसके लिए सरकारी एक विभाग बनाया गया होता है। जो सरकारी विभाग क्या काम करेगा, वो चेक करेगा फैक्ट्रियों में कि कहीं ऐसा गैरकानूनी काम तो नहीं आ रहा उनसे मतलब ज़्यादा घंटे काम कराया जा रहा हो और कम वेतन दिया जा रहा हो। इसके लिए एक इंस्पेक्टर बनाया जाता है, वो चेक करेगा। अब ऐसा तो किया जाता है, पर वो इंस्पेक्टर होता है और करप्ट हो जाता है और वो अच्छे से काम नहीं करता है, जिसके कारण क्या होता है, मजदूरों से ज़्यादा घंटे काम कराई जाती है। जो मजदूर जो मजदूर होते हैं उनसे काम की घंटे की जो पाली होती है वो बहुत समय तक काम कराया जाता है, जैसे पंद्रह पंद्रह घंटे उनसे काम कराया जाता है और जो उनको उनकी मजदूरी होती है वो कम मिलता है, ऐसा होने लग जाता है। तो अब देखिए, इतना सब तो था कि वहाँ पे ऐसे ऐसे उनसे शोषण हो रहा था मजदूरों से, फिर भी क्या होता है, जो मजदूर होते हैं वो एकजुट नहीं होते हैं। मजदूरों में सामाजिक स्तर पर जो मजदूर होते हैं वो बटे हुए होते हैं, ठीक है। अब जैसे क्या होता है कि बहुत से मजदूर हैं वो गांव से हैं, वो गांव से हैं तो गांव से ही जुड़े हुए हैं, शहरों में कमाने आए तो हुए हैं वो, पर वो अपने गांव से भी जुड़े हुए हैं। पर बहुत से ऐसे मजदूर हैं जो आ गए हैं गांव से और वो शहरों में ही बस गए हैं और शहर ही जैसे बन गए हैं, तो जिसके कारण बहुत से जो गांव वाले हैं वो गांव जैसे ही हैं और जो शहर वाले हैं वो मतलब शहर में आके वो शहरी बन गए हैं। इनके कारण, इसके कारण क्या होता है, वो आपस में बटे हुए होते हैं। और क्या होता है कि जैसे सेंट पीटर्सबर्ग, जो सेंट पीटर्सबर्ग जगह है, उसमें जो धातु कर्मी मतलब धातु का जो काम करने वाले, जैसे आयरन वायरन का काम करने वाले जो मजदूर होते हैं वो खुद को साहब मानते थे। अब वो साहब क्यों मानते थे? देखिए क्या होता है, जो ये काम करने के लिए उनको स्पेशल ट्रेनिंग लेनी पड़ती है और जो ये काम करता है वो वो मतलब मतलब उसको बहुत ही ज़्यादा प्रशिक्षण चाहिए होता है कि वो इस प्रकार का काम कर सके। अब ये सब काम करने में वेल ट्रेंड बंदा चाहिए, इसके लिए वो अपने आप को साहब मानते थे, अपने आप को ऊपर मानते थे कि ये काम करने वाला एक बहुत ही महान लोग व्यक्ति है, वही काम ही कर सकता है, जिसके कारण वो अपने आप को साहब मानते थे।
अब इस कारण भी मजदूरों में, मजदूर जो थे, मजदूर वो आपस में बटे हुए थे। और देखिए क्या होता है, 1914 में जो फैक्ट्रियों में ना इकतीस परसेंट, थर्टी वन परसेंट जो महिलाएं होती हैं अब वो भी काम करने लगती हैं। पर देखिए महिलाएं तो काम करती हैं, पुरुषों के बराबर भी काम करती है, पर उन्हें जो उनकी तनख्वाह होती है, जो उनका वेतन होता है वो नहीं मिलता। जैसे महिलाएं भी बारह घंटे काम कर रही हैं, पुरुष भी बारह घंटे काम कर रहे हैं, पर पुरुषों को जैसे बारह घंटे की इंडियन रूपी में आपको बताता हूँ, इंडियन रूपी में जैसे पुरुषों को बारह घंटे की मानिए दस हज़ार मिल रहा है, पर वही महिलाएं हैं तो महिलाओं को दस हज़ार की जगह उनको जैसे मानिए पाँच हज़ार या छः हज़ार ऐसे मिलता था। तो ये बहुत ही गलत हो रहा होता है उनके साथ, पर उनसे काम है वो बराबर ही कराया जाता है। और देखिए मजदूरों के पहनावे और पहनावे और उनके व्यवहार में भी अंतर होता है। जैसे बहुत से मजदूर होते हैं उनका पहनावा अलग होता है और उनका जो व्यवहार होता है वो बहुत अलग होता है, तो इसके कारण भी मजदूर बटे हुए होते हैं। अब जैसे आपको मैं एग्जांपल देता हूँ, भारत में कैसे बहुत से कंपनियाँ हैं जिसमें क्या होता है कि मजदूरों को कपड़े मिले होते हैं और उनको एक मतलब नियमों में काम करना पड़ता है। वैसे आप देखेंगे घर बनाने वाले जो लेबर होते हैं, जैसे लेंटर डलने आता है हमारे यहाँ, तो घर जो छत की ढलाई होती है वो जो वहाँ पे आप देखेंगे कि कैसे उनके कपड़े होते हैं, उनका बोलचाल कैसे अलग होती है। तो कुछ इस तरीके से आप एग्जाम्पल से समझ सकते हैं कि वहाँ पे भी कुछ इसी तरीके का पहनावा और व्यवहार अंतर होता है। अब देखिए क्या होता है, इतने तो उनमें अंतर होते हैं मजदूर वर्ग जो आपस में बटे हुए होते हैं, फिर इसके बाद भी मजदूर सब बेरोजगारी, बेरोजगार होने पे या फिर किसी प्रकार का आर्थिक संकट आने पे, इन सब के लिए वो क्या करते हैं, बुरे समय के लिए एक संगठन बनाते हैं, मजदूर संगठन बनाते हैं। क्या करते हैं, कुछ मजदूर मिलकर एक संगठन बनाते हैं, ठीक। अब संगठन तो बना लेते हैं, पर ये जो संगठन होता है उतना कामगार नहीं होता है और ये उतना मतलब बलपूर्वक काम नहीं कर पाता है ये संगठन। देखिए अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और आपका एक और क्वेश्चन है कि नेपोलियन फ्रांस का सम्राट कब बना, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड है हमारी। इन विवादों के बाद भी मजदूर को मालिक से शिकायत होती थी तो क्या करते थे, अब जैसे ये सभी विभेद है उनमें इतना डिस्क वो अंतर है, तो जब कोई मजदूर है मालिक से कोई मालिक ने उसे निकाल दिया नौकरी से या फिर कुछ और परेशानियां हैं, तो जिसके कारण क्या होता था मजदूर सब इकट्ठा हो जाते थे, इकट्ठा होके एकजुट होके क्या करते थे, हड़ताल करते थे। ये मिलके एक हड़ताल भी करते थे। इन सब मतलब अंतरों के बाद भी मजदूर एक हो जाते थे। 1896 और 1897 के बीच क्या होता है, कपड़ा उद्योग, कपड़ा उद्योग और, और 1902 में धातु उद्योग जो होते हैं, ऐसी हड़तालें बहुत हो रही होती है। इन्हें दो जो कपड़ा उद्योग होता है, धातु उद्योग होता है, इनमें जो इस तरीके की हड़तालें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, बहुत ही होती है। ये सभी बातें तो रही आपकी मजदूरों पर। अब हम देखते हैं दूसरा पक्ष किसानों का, कि किसान किस प्रकार से रह रहे थे रूस में। तो चलिए देखते हैं हम।
देखिए जो ज़मीनें थी वहाँ की रूस की, उस पर ज़्यादातर किसका कब्जा होता है? उस पर कब्जा होता है सामंतों का, राजाओं का, ऑर्थोडॉक्स चर्च का, इन्हीं सब का वहाँ की ज़मीनों पर कब्जा होता है। अब देखिए क्या होता है, ये तो ज़मीनें ऐसी बटी हुई होती हैं और ना जो यहाँ के किसान होते हैं वो भी बटे हुए होते हैं। जैसे मजदूर बटे होते हैं वैसे ही किसान भी बटे होते हैं। जैसे बहुत से अमीर किसान होते हैं, बहुत गरीब किसान होते हैं, बहुत से ऐसे किसान होते हैं जो किसी के यहाँ जाकर खेती कर रहे होते हैं, कोई अमीर वर्ग है उसके वहाँ पे जाकर वो खेती कर रहे होते हैं। तो मजदूर भी किसानों की तरह बटे होते हैं, ठीक। और जो किसान होते हैं, जो किसान होते हैं वो क्या होते हैं, वो धर्म को बहुत ज़्यादा मानते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा धार्मिक होते हैं। रूस के किसान बहुत ज़्यादा ही धार्मिक होते हैं। और ये क्या होते हैं, ये नवाबों का बिल्कुल ही सम्मान नहीं करते थे। और जो रूस के किसान होते हैं ये नवाबों का तो बिल्कुल ही सम्मान नहीं करते थे। अब आप कहेंगे जब ये नवाब सब वो का बिल्कुल सम्मान ही नहीं करते तो ये सत्ता में कैसे रहते थे? तो देखिए नवाब और जो सामंत थे वो किस प्रकार से सत्ता रहते थे, सत्ता में रहते थे। जो ज़ार निकोलस द्वितीय था, जो ज़ार निकोलस द्वितीय था उसके प्रति ये बहुत ही ज़्यादा वफादार होते हैं, जिसके कारण क्या होता है नवाब और जो सामंत होते हैं वो सत्ता में रहते, इस कारण से वो सत्ता में रहते हैं। पर देखिए जो फ्रांस के जो किसान थे, ब्रिटेनी किसान, वो क्या करते थे, वो नवाबों का बहुत ही ज़्यादा सम्मान करते थे। जब फ्रांसीसी क्रांति हुई थी ना, तो उस समय क्या होते हैं नवाब, ये जो किसान सब होते हैं वो उनका मतलब सुरक्षा करते हैं और लड़ाइयाँ भी लड़ते हैं, बलिदान भी उन्होंने दिया फ्रांस में। पर ये यहाँ के जो होते हैं किसान, ये तो नवाबों का बिल्कुल ही सम्मान नहीं करते थे। अब क्या है, ये तो चाहते थे ये रूस के किसान कि हम नवाबों को टैक्स बिल्कुल भी ना दें, सामंतों को टैक्स बिल्कुल भी ना दें। और ये क्या चाहते थे, ये सब चाहते थे कि ना नवाबों की ज़मीनों को छीन लिया जाए, जो नवाबों की जो ज़मीनें थी उसको छीन के किसानों में बांट दिया जाए। जो नवाबों की जो ज़मीन है उसको छीन लो भाई और आपस में बांट लो, ये ऐसा चाहते थे। और ये चाहते थे कि हम टैक्स भी ना दें, और अगर ज़्यादा दिक्कतें होती थी तो ये ज़मींदारों की हत्या भी कर देते थे, जो ज़मींदार थे वहाँ के उनकी हत्या भी कर दिया करते थे। ये जो थे रूस के किसान, ऐसी ये जो होता था ये बहुत ज़्यादा होने भी लगा था रूस में। अब देखिए क्या होता है, 1902 में दक्षिण रूस में ये घटनाएं बड़े पैमाने पे होने लगी। अब क्या होता है, जो जैसे मानिए रूस है और ये दक्षिणी भाग है रूस का, इस भाग में ऐसी जो घटनाएं होती है हत्या करने की, ये बहुत ज़्यादा होने लग जाती है। और 1905 तक, 1905 तक क्या होता है, 1905 तक ये घटनाएं जो यूरोप में पूरी, सॉरी रूस में पूरी ही फैल जाती है। अब देखिए जो रूस के किसान क्या करते थे, रूस के किसान क्या करते थे, एक कम्यून था, एक कम्यून होता है जिसको वो अपनी सारी ज़मीन दे देते थे। जो कम्यून होता है उसको वो अपनी सारी ज़मीन दे देते हैं, सारे किसान अपनी सारी ज़मीन दे देते हैं। और फिर वो कम्यून क्या करता है, वो कम्यून ये करता है कि हर परिवार की ज़रूरत के हिसाब से उनको ज़मीन बांटता है। जैसे एक परिवार में पाँच मेंबर हैं तो उनको जैसे मानिए दो एकड़ या तीन एकड़ ज़मीनें दे दी। किसी में जैसे मानिए परिवार में दस मेंबर है तो उनको मानिए दस एकड़ या सोलह एकड़ ज़मीन, मतलब परिवार के हिसाब से ज़मीनों को कम्यून बांटता था। I hope आपको समझ आया हो। आज के लिए इतना ही। देखिए, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।